आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, the question is in figure 5.49 AB parallel with CD, ठीक है। AB ये हमारी लाइन है, AB parallel with किसके, CD के, ठीक है। और दूसरी लाइन कौन सी पैरेलल है, AF parallel with ED, AF parallel with ED, ठीक है। तो ये वाली लाइन इसके पैरेलल है और AB वाली लाइन इसके पैरेलल है, ठीक है। तो हमें दे रखा है एंगल AFC, AFC ये वाला एंगल 68 डिग्री का है और ये वाला एंगल 42 डिग्री का। अब हमें बताना है EFD, तो हमें EFD, तो हमें ये वाला एंगल बताना है, ये वाला एंगल कितना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं AF parallel with ED and EF is a transversal, ठीक है। AF, AF ये वाली लाइन और ये वाली लाइन क्या है, पैरेलल है, और ये वाली क्या है हमारा ट्रांसवर्सल, ये ट्रांसवर्सल है। जब दो पैरेलल लाइंस के बीच में ट्रांसवर्सल होता है तो क्या होता है, corresponding and alternate interior angles are equal, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, AFE and FED, AFE ये वाला एंगल और EFD और FED, FED ये वाला एंगल, दोनों क्या है बराबर, तो ये क्या होंगे ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles, ठीक है। तो angle AFE that is equal to FED, angle FED ये क्या है ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी 68, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी 42 डिग्री, क्योंकि यहाँ पे 42 है, तो AFE हो गया हमारा 42 डिग्री, ठीक है। अब हमें पता है AFC, AFC ये वाला एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल मिलके कितना बना रहे हैं 180 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे AFC, angle of AFC plus angle of AFE, AFE plus angle of EFD, EFD is equal to 180 degree, ठीक है। और हमारा AFC ये वाला कितना दे रखा है 68 डिग्री, ठीक है। तो ये हो जाएगा 68 प्लस AFE आ गया था हमारा 42 plus EFD, angle EFD हमें निकालना है, that is equal to 180 degree. तो 68 प्लस 42 कितने हो गए 110, तो ये हो जाएगा EFD that is equal to 180 degree minus 110, तो ये किसके बराबर आएगा, ये आएगा 70 डिग्री के बराबर, और EFD that is equal to 70 degree. तो हमारा आंसर आ गया 70 डिग्री, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।